इस video में हम देखेंगे कि voter id card के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से voter id card के लिए एक नया पोर्टल आया है, जहां से आप इजीली voter id card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। Voter id card आपका बनने के बाद में आप डाउनलोड कर सकोगे। इसी के साथ में नया वाला जो PVC card voter ID card अभी दिया जा रहा है वो भी आप फ्री में पा सकते हो। तो सबसे पहले तो आप सभी को मैंने video के डिस्क्रिप्शन में एक Link दिया है, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने voters dot E C I dot G O V dot in जो इसका ऑफिशियल पोर्टल है, आप इसी पे आ जाओगे।
पेज का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके का आएगा, जहां से आप voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हो। Voter id card जारी होने के बाद में आप यहां से अपने voter id card की कॉपी को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहां पर इस पोर्टल पर कुछ भी करने से पहले सबसे पहले तो यहां पर हमें लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन के ऑप्शन पे जैसे मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर हमसे हमारा जो मोबाइल नंबर है या फिर ईमेल आईडी या पासवर्ड मांगा जाता है, जो कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस पोर्टल पे आ रहे हो, अभी तक आपने voters dot E C I dot G O V dot in पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो यहाँ पर आपको एक साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसके ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। Then आप सभी को अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर फिल करना है, अपनी जो ईमेल आईडी है यहाँ पर आप फिल करोगे और जो कैप्चा कोड आप सभी को दिखाया गया है इस बॉक्स में आपको एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपना जो अकाउंट है वो रजिस्टर कर पाओगे। अब अकाउंट रजिस्टर होने के बाद में हमें लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर हमने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे दिया है वो फिल करेंगे। अपना जो पासवर्ड जो हमने क्रिएट किया है उसको यहाँ पर हमें दर्ज करना है। इसके बाद में रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। हमारे फोन पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा जिसको यहाँ पर फिल करना है। वेरीफाई एंड लॉगिन के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो इतना करते ही हम पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पर voter id card से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज दी गई हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हमें एक नए voter id card के लिए अप्लाई करना है तो new registration for general electors इस ऑप्शन में आप देखोगे कि बताया गया है कि अगर आपकी जो एज है वो 18 साल से ज्यादा है या फिर 18 साल होने वाली है, कुछ मंथ उसमें कम है, तो आप यहाँ पर voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो फॉर्म नंबर 6 यहाँ पर हमें भरना होगा, इस ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है, जहां पर सबसे पहले तो हमें अपनी जो स्टेट है इस लिस्ट में से चूज करना है। यहां पर हम अपना जो डिस्ट्रिक्ट है उसको सेलेक्ट करेंगे। नंबर एंड नेम असेंबली के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपको नंबर नहीं पता होगा, सेलेक्ट एसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप सभी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसको चूज कर लेना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। अब हमारे सामने नेम को फिल करने का जो पेज है वो आ चुका है, जहां पर आवेदक का जो भी नेम है यहाँ पर आप सभी के आईडी प्रूफ पर जिस तरीके का नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है, जिसमें कि फर्स्ट नेम, मिडिल नेम इस बॉक्स में, और यहाँ पर सर नेम, अगर आप अपने नेम में गुप्ता, शुक्ला कुछ इस तरीके से लगाते हैं तो यहाँ पर सर नेम के सेक्शन में आपको फिल करना है। अब जैसे आप देखोगे कि हमने यहाँ पर नेम को फिल किया है तो ऑटोमेटिक रीजनल लैंग्वेज में नेम जो है कन्वर्ट होकर के आ जाता है। अब अगर आपका जो नेम है वो सही तरीके से कन्वर्ट होकर के नहीं आया है तो यहाँ पर कीबोर्ड का ऑप्शन दिया गया जिसके माध्यम से आप यहाँ पर ये जो नेम है चेंज कर सकते हो, या फिर आप गूगल हिंदी इनपुट कीबोर्ड के माध्यम से भी यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। अब नेम को फिल करने के बाद में अगला ऑप्शन मिलता है फोटो को अपलोड करने का, जिसमें कि यहाँ पर डायमेंशन आपको दिखाया गया है। यहाँ पर पासपोर्ट साइज की एक फोटो जिसका जो साइज है टू एम बी से ज़्यादा ना हो वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है, जिसमें कि यहाँ पर हम फाइल को सेलेक्ट करने के लिए चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी हमने अपने कंप्यूटर में या फिर मोबाइल फोन में सेव करके फोटो को रखा है यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे। फोटो का जो प्रीव्यू है यहाँ पर हमें चूज करने का ऑप्शन मिल जाता है। अगर फोटो को आपको क्रॉप करना है, रोटेट करना है तो यहाँ पर इन ऑप्शन के माध्यम से आप कर सकते हो। और पासपोर्ट साइज की फोटो जैसी होती है वैसे ही कैप्चर करने के बाद में आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारी जो फोटो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब अगला सेक्शन आता है रिलेटिव डिटेल्स का, जिसके अंदर आप सभी को अपने जो फादर का नेम है या फिर कोई महिला अगर अप्लाई कर रही तो उसको अपने हस्बैंड का जो नेम है यहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले तो रिलेटिव जिसका भी नेम आप फिल कर रहे हैं यहाँ पर आप सिलेक्शन करोगे। इसके बाद में रिलेटिव का जो नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है। जैसे कि आपने अपना नेम फिल किया था उसी तरीके से यहाँ पर फर्स्ट नेम, मिडिल नेम इस बॉक्स में, सर नेम यहाँ पर आपको इस बॉक्स में फिल करना है। तो हमें नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब अगला सेक्शन मिलता है कॉन्टैक्ट डिटेल्स का। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि unique mobile number voter ID card से लिंक होना बेहद ही जरूरी होता है, क्योंकि आप voter id card को तभी डाउनलोड कर पाओगे जब आपके voter id card से एक यूनिक मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा। तो यहाँ पर अगर आप अपने परिवार के अन्य सदस्यों के भी voter ID card apply कर रहे हो तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सबके voter id card से अलग अलग मोबाइल नंबर आपको लिंक करना है, जिससे कि आप अपने voter id card की कॉपी को ऑनलाइन डाउनलोड कर पाओ। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर को फिल करेंगे। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल फोन को वेरीफाई करने के लिए एक ओटीपी आया है जिसको यहाँ पर हमें फिल करना है। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है। इसी के साथ में ईमेल आईडी को भी यहाँ पर फिल करने का जो ऑप्शन है वो दिया गया है। तो यहाँ पर भी हम सेल्फ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अपनी जो ईमेल आईडी है यानी कि जीमेल आईडी को यहाँ पर हम फिल करेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगला सेक्शन मिलता है आधार डिटेल का, जहां पर हम आधार नंबर को भी साथ ही के साथ voter id card से लिंक कर सकते हैं। तो यहां पर हमें आधार नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपना जो 12 डिजिट का आधार नंबर है यहाँ पर हमें फिल करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मेल फीमेल जो भी जेंडर है यहाँ पर आपको चूज करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब अगला ऑप्शन मिलता है डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स का, जहां पर हमें इस कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है चूज कर लेना है। अब सेलेक्ट करने के बाद में आप सभी को यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ प्रूफ का एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट देना होगा, जिसमें कि यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट होना चाहिए। सेल्फ अटेस्ट यानी कि आपको अपने सिग्नेचर उस डॉक्यूमेंट पे करके आपको वही डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। इसके बाद में कई सारे डॉक्यूमेंट के ऑप्शन आते हैं, जैसे कि हम अपना birth certificate, Aadhaar card, PAN card, driving licence या फिर हाई स्कूल की मार्कशीट, इंडियन पासपोर्ट, इनमें से कोई भी आप डॉक्यूमेंट एक दे सकते हो। डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपने जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया है उसकी एक कॉपी को जैसे कि अपलोड करना है, तो यहाँ पर चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट को कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमने डॉक्यूमेंट को सक्सेसफुली सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में अब हमें नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब हमारे सामने एड्रेस डिटेल्स को फिल करने का जो पेज है वो आ चुका है, जहां पर हमें अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है, जो रेसिडेंस एड्रेस है, यहाँ पर फुल हमें फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले हाउस, बिल्डिंग या फिर अपार्टमेंट नेम, अगर आप शहरी क्षेत्र से हो तो यहाँ पर आपको फिल करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हो तो आप सभी लोगों को अपने गांव का जो नेम है यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद में स्ट्रीट एरिया लोकेलिटी के सेक्शन में जिस तरीके से आप सभी का जो एड्रेस है आपके डॉक्यूमेंट पर मौजूद है उसी तरीके से कुछ यहाँ पर आपको अपना जो एड्रेस है फिल करना है। इसके बाद में अपना जो पिन कोड है यहाँ पर आप चूज करोगे। यहाँ पर आप सभी को अपनी जो तहसील है उसको आपको चूज करना है। अब इसके बाद में अपना जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर हमें चूज करना है और यहाँ पर आप देखोगे कि जो भी डॉक्यूमेंट आपने ऊपर फिल किया है उसका एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हमें देना होगा, जिसके लिए हम सेलेक्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर कई सारे सजेशन दिखाए गए हैं, जिसमें कि इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप दे सकते हो, जैसे कि वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, गैस कनेक्शन का bill, Aadhaar card, current passbook. इसी के साथ में अगर आपके पास में पासपोर्ट है तो यहाँ पर आप लगा सकते हो। अगर आपके पास में इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपके पास में अगर रेंट एग्रीमेंट है तो वो भी यहाँ पर लगाया जा सकता है। इसी के साथ में सेल डीड का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आपने कोई भी अपना जो है घर खरीदा है उस पते का तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारे पास में आधार कार्ड ही है तो हम आधार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमने ये भी डॉक्यूमेंट अपलोड कर लिया है। हम नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब अगला ऑप्शन मिलता है डिसेबिलिटी डिटेल्स का। तो यहाँ पर जो भी डिसेबल्ड व्यक्ति हैं उन्हीं को यहाँ पर डिटेल्स को सेलेक्ट करना है, बाकी लोगों को यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आता है फैमिली मेंबर डिटेल्स का, जहां पर आप सभी को कोई भी परिवार का एक सदस्य जिसका voter id card के अंदर पहले से नेम मौजूद है, यहां पर उसकी जो इंफॉर्मेशन है आपको फिल करना है। अगर नहीं मौजूद है तो आप इसको ब्लैंक ही छोड़ सकते हो। इसके बाद में नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब हमारे सामने एक डिक्लेरेशन पेज आया है, जहां पर आप सभी को अपने विलेज या फिर टाउन का जो नेम है यहां पर टाइप करना है। इसके बाद में आप सभी को अपनी जो स्टेट है चूज करना है, डिस्ट्रिक्ट का जो नेम है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद में यहाँ पर आपने जो भी एड्रेस फिल किया है उस एड्रेस पर आप कब से निवास कर रहे हो, तो यहाँ पर अगर आप बर्थ से निवास कर रहे हो तो बर्थ का ईयर आपका जो भी है उसी की जो डेट है यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। तो कुछ इस तरीके से हमने अपना जो मंथ है और जो ईयर है यहाँ पर हमने टाइप कर दिया है। अब यहाँ पर आप सभी को प्लेस का जो नेम है, जिस भी स्थान पे आप हो उसकी जो डिटेल्स है फिल करना है। डेट पहले से ही फिल है, आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमारे सामने एक कैप्चा कोड आएगा जिसको सेम इस बॉक्स में आपको एंटर करना है। प्रीव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने जो भी हमने एप्लीकेशन को फिल किया है उसका एक फॉर्म जनरेट होकर के आ जाता है। एक बार आप सभी को इस फॉर्म में सारी डिटेल्स को अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है।
सारी चीज़ें अगर आपको सही लगती हैं तो आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर कुछ भी करेक्शन है तो कीप एडिटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप करेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर हम यस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमारा जो फॉर्म है आप देखोगे कि सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। हमारे सामने एक application reference number successfully generate होकर के आ चुका है। यहाँ पर डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट का ऑप्शन दिया गया जिस पे आप क्लिक करके ये जो फॉर्म है इसको पीडीएफ फाइल को आप डाउनलोड करके अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हो। अब आपका जो voter id card है वेरिफिकेशन के लिए जा चुका है। फ्यू डेज का आप वेट करोगे, उसके बाद में आप सभी का जो voter id card है वो अप्रूव हो जाएगा। आप सभी को एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिसके बाद में आप अपने voter id card की कॉपी को ऑनलाइन भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। बाकी आप सभी का जो ओरिजिनल कार्ड है वो आपके घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से भेज दिया जाता है। इनकेस अगर आप सभी को काफी दिनों को टाइम लग जाता है, आपके voter id card का कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलता है, तो ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का आपको ऑप्शन दिया गया, जहां पर आकर के आप सभी को जो रेफरेंस नंबर मिला था एप्लीकेशन पे वो यहां पर दर्ज करना है, अपनी जो स्टेट है चूज करना है। इसके बाद में आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी को अपनी जो एप्लीकेशन है उसका करंट स्टेटस देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप मेरे केस में देखोगे कि हमने एप्लीकेशन को जस्ट अभी अप्लाई किया है, हमारी जो एप्लीकेशन है हमारी तरफ से सबमिट हो चुकी है। इसको वेरीफाई होने के बाद में यहाँ पर अप्रूव्ड का जो ऑप्शन है आपको देखने को मिलेगा, जिसके बाद में आपका जो नाम है वोटर लिस्ट में सम्मिलित हो जाएगा।
तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो voter id card है वो ऑनलाइन प्रोसेस से बना सकते हो। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर करना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। और हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।